Hello dear friend, welcome to my channel. आज हम लोग देखते हैं Kinematic Viscosity, जो फ्लूइड ऑफ प्रॉपर्टी का एक प्रॉपर्टी है, that is Kinematic Viscosity. और हम लोग इससे प्रीवियस वीडियो में हम लोग विस्कोसिटी देख चुके थे, जिसको हम लोग डायनेमिक विस्कोसिटी बोलते हैं, वो हम लोग देख चुके थे। तो आज हम लोग देखेंगे Kinematic Viscosity, ठीक है। जो भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं उसको देख लीजिए और उसके बाद हम लोग Kinematic Viscosity हम लोग देखेंगे। तो थोड़ा सा हम लोग प्रीवियस वीडियो का हम लोग लेक्चर को रिकॉल कर लेते हैं, हम लोग क्या पढ़े थे हम लोग, ठीक है। तो हम लोग पढ़े थे Kinematic Viscosity ओनली, ठीक है, विस्कोसिटी, ठीक है। हम लोग क्या पढ़े थे, विस्कोसिटी, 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 इसको हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं और इसी को हम लोग बोलते हैं डायनेमिक, डायनेमिक विस्कोसिटी, ठीक है, डायनेमिक विस्कोसिटी, डायनेमिक विस्कोसिटी। तो इसमें हम लोग न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी हम लोग देख चुके थे, Newton's, Newton's law of viscosity, ठीक है, Newton's law of viscosity that is tau is equal to mu del U upon del U upon del Y, del U upon del Y, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है और इसी को हम लोग लिखते हैं। टॉ is equal to क्या आता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, और ये आपका म्यू हो गया। और लीनियर वेलोसिटी के लिए हम लोग यू लिखते हैं और ये आपका लीनियर वेलोसिटी के लिए हम लोग वाई लिखते हैं, जो कि न्यूमेरिकल में हम लोग इसको हम लोग अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग यूनिट देख चुके थे विस्कोसिटी का। तो यूनिट जो मेरा आया था वो आपका क्या था, newton second per metre square, और जो मेरा डायमेंशन था, डायमेंशन था वो आपका था M L minus one T minus one. ये दोनों को जो कि आपको याद रखना है, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा हुआ है, एसएससी और gate में भी पूछा हुआ है डायमेंशन। तो हम लोग आज देखते हैं इसका एक, अगर ये एसआई, एसआई सिस्टम में है, अगर हम लोग सीजीएस में बात करें, सीजीएस सिस्टम में इसका अगर हम लोग यूनिट अगर हम लोग बात करें सीजीएस that means centimetre में, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इसको केजी पर मीटर सेकेंड, ठीक है। ये कैसे आया, देखिए ये आपका जो न्यूटन सेकेंड है, newton second per metre square, newton को अगर हम लोग लिखें एफ बराबर एम ए, और ये आपका टाइम है सेकेंड और ये आपका है मीटर स्क्वायर, तो ये जो आपका ए है एक्सीलेशन, उसको हम लोग रिप्लेस करेंगे, that is एम हो गया मास, ये आपका हो जाएगा एक्सेलेरेशन क्या क्या हो जाएगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है कि मीटर पर सेकंड स्क्वायर और ये आपका ऑलरेडी सेकंड है। यहाँ से अगर हम लोग ये आपका क्या हो गया एम, दैट मीन्स ये आपका मास है, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ से लिख लें एम और ये मीटर के लिए ये जो मीटर है उसके अगर उसके लिए हम लोग क्या लिखें एम लिखें, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं ये आपका एस स्क्वायर नीचे आएगा और नीचे एम स्क्वायर और ऊपर में एस है, ये एस ये एस कैंसिल होगा, ये मास एक मास से कैंसिल होगा और ये जो एम है दैट मीन्स ये आपका मीटर है स्मॉल एम और ये मास है, तो ये आपका हो जाएगा केजी और ये आपका जो है कि एक मास यहाँ ये आपका जो एम बचा हुआ है ये आपका मीटर और ये आपका सेकंड। तो हम लोग यहाँ पे इसको लिखे हुए हैं केजी मीटर पर सेकंड, ठीक है, यहाँ पे केजी मीटर पर सेकंड। तो अगर हम लोग इसको सीजीएस में लिखेंगे तो सीजीएस को हम लोग ग्राम में हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे जब हम लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो ये जो टर्म आएगा आपका वन, इसको हम लोग जब सीजीएस में लिखेंगे तो इसको हम लोग इस यूनिट को हम लोग क्या बोलते हैं पॉइज, ठीक है। तो पॉइज जो होगा आपका वन, अगर हम लोग वहाँ यहाँ पे बात करें वन के जी, ये आपका क्या है वन के जी पर मीटर सेकेंड, ठीक है। तो वन के जी को अगर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वन थाउजेंड ग्राम पर, ये अगर हम लोग मीटर को अगर हम लोग सेंटीमीटर में ले जाएंगे तो ये आपका सौ सेंटीमीटर और सेकंड का सेकंड, ठीक है। तो यहाँ पे जो टर्म आ जाएगा आपका ये दो जीरो कट जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा टेन ग्राम पर सेंटीमीटर सेकेंड, ठीक है। तो ये जो मेरा है टर्म इसको हम लोग लिख सकते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस यूनिट को हम लोग क्या बोलते हैं, सीजीएस को हम लोग बोलते हैं पॉज, है ना। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ये टेन और ये जो मेरा टर्म है मेरा क्या है पॉज में है, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं दैट इज टेन पॉज, है ना, ठीक है। ये आपका KG metre per second, one KG metre per second is equal to ten poise, ठीक है। और हम लोग लिख सकते हैं इसको one poise, one poise is equal to ten का पा-, टेन का पावर, और हम लोग लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, ठीक है। ये इधर नीचे आ जाएगा वन अपॉन टेन, ये हो जाएगा आपका के जी मीटर सेकेंड, ठीक है, केजी मीटर पर सेकेंड। और हम लोग लिख सकते हैं वन पॉइज, वन पॉइज, ये न्यूमेरिकल में काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कन्वर्शन में, point one K G metre second, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, वन पॉइज इजकल टू ये आपको जो है कि point one K G metre per second, ठीक है। तो हम लोग आज देखते हैं Kinematic Viscosity, ठीक है। The kinematic viscosity in fluid mechanics, the term mu upon rho appears frequently is known as kinematic viscosity. तो जो मेरा Kinematic Viscosity होता है वो आपका क्या होता है, डायनेमिक विस्कोसिटी अपॉन डेंसिटी, ठीक है। और इसका जो यूनिट हो जाएगा आपका क्या होगा, मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, और डायमेंशन हो जाएगा आपका मीटर का आपका लेंथ हो जाएगा और सेकेंड का आपका टी हो जाएगा, जब टी ऊपर जाएगा तो आपका माइनस वन पावर होगा, ठीक है। और अगर जो हम लोग पहले ये आपका ये एसआई यूनिट में है, अगर हम लोग सीजीएस यूनिट में अगर हम लोग बात करें तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस यूनिट को हमको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक। क्या बोलते हैं, स्टॉक, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक। इस यूनिट को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक। तो यहाँ पे one stoke is equal to ten का power minus four metre square per second. तो ये वाला टर्म जो है कि आपको याद रखना है सिमिलरली, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं एक जो हम लोग टर्म छूटा हुआ है, variation of viscosity with temperature, है ना। क्या हो सकता है वेरिएशन, क्या क्या होगा, है ना। विस्कोसिटी का टेम्परेचर के साथ क्या इफेक्ट होगा, ठीक है। Viscosity, viscosity, variation of viscosity with temperature, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, ये लिक्विड के केस में क्या होगा, ये आपका डिक्रीज करेगा, ये आपका टाइम है, ये आपका विस्कोसिटी है, ये आपका लिक्विड का ग्राफ है, ये आपका लिक्विड का ग्राफ है, और ये आपका गैस का ग्राफ है। क्या है, गैस का ग्राफ। तो टेम्परेचर के साथ क्या होगा, जैसे जैसे हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो वो लिक्विड में क्या होगा, विस्कोसिटी मेरा डिक्रीज करेगा। यहाँ पे इस टेम्परेचर पे मेरा विस्कोसिटी ज़्यादा है, फिर जैसे जैसे डिक्रीज इंक्रीज होगा टेम्परेचर, वो विस्कोसिटी क्या होगा, डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। और गैस में क्या होगा, विस्कोसिटी इंक्रीज करेगा विथ टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इन केस ऑफ लिक्विड जो है कि इंटरमोलिकुलर जो होता है आपका बहुत ही क्लोज होता है। जब इसको हम लोग हीट करते हैं, टेम्परेचर देते हैं, तो ये मॉलिक्यूल्स क्या होता है, दूर होना चाहिए, तो इसलिए आपका विस्कोसिटी क्या होता है, डिक्रीज होता है। और गैस के केस में जब हम लोग इसको ऑलरेडी ये क्या होता है, दूर दूर में होता है गैस का मॉलिक्यूल्स, जब इसको हीट करते हैं तो क्या होता है, ये काइनेमेटिक मॉलिक्यूलर मोमेंटम के कारण ये जो है कि आपका आपस में आते हैं, टकराते हैं, तो जिसके कारण विस्कोसिटी इंक्रीज करता है। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखते हैं कुछ नया टॉपिक और हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे। ठीक है।